हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपके साथ क्लास टेंथ का सहोदय प्री बोर्ड का जो है क्वेश्चन पेपर शेयर कर रही हूँ। सहोदय सभी जगह होता है और बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा बोर्ड वाले पेपर से, ठीक है। देखो तो ये Social Science का पेपर है, इसमें जो है आपको टोटल थर्टी सेवन क्वेश्चंस मिलेंगे, ठीक है। टोटल टाइम जो होगा वो होगा थ्री आवर्स का और टोटल मार्क्स जो होंगे वो एट्टी मार्क्स के होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले जो है आपके इसमें मिलेंगे आपको छः सेक्शन, सॉरी छः मिलेंगे, ठीक है। सेक्शन ए में आपको मिलेंगे एमसीक्यू वन मार्क का एक होगा, ट्वेंटी क्वेश्चन होंगे, ठीक है। सेक्शन बी में आपको ट्वेंटी वन से ट्वेंटी फोर तक क्वेश्चन मिलेंगे जो कि शॉर्ट आंसर टाइप होंगे और हर एक क्वेश्चन टू मार्क का होगा। सेक्शन सी में आपको ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन मिलेंगे और थ्री मार्क का एक क्वेश्चन होगा, ठीक है। सेक्शन डी में आपको थर्टी से थर्टी थ्री, फाइव मार्क का एक क्वेश्चन होगा, ठीक है, और ये बड़ा है तो वन ट्वेंटी वर्ड्स में लिखना है। सेक्शन ई जो है थर्टी फोर से थर्टी सिक्स क्वेश्चन नंबर मिलेगा और इसमें जो है आपको चार मार्क का एक क्वेश्चन मिलेगा और इसका जो है आपको हंड्रेड वर्ड्स में लिखना होगा। सेक्शन एफ जो है आपका आ, उसमें आपको थर्टी सेवन हिस्ट्री, मतलब टू मार्क ये मैप स्किल का है, टू मार्क का तो हिस्ट्री से आएगा और थ्री मार्क का आपको जो है उससे मिलेगा ज्योग्राफी से, ठीक है। अब देखो यहाँ से आंसर आपको खुद से करना है, अगर कोई आंसर ना आए तो प्लीज़ मेरे को कमेंट करें, मैं आंसर दे दूंगी आपको, पहले खुद से ट्राई करके देखें। तो सेक्शन ए में मैंने जैसे बताया वन से लेकर ट्वेंटी तक आपको एमसीक्यू मिलेंगे, अच्छे से देखो, सॉल्व करो, नहीं आए तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर पूछो, मैं आपको आंसर प्रोवाइड कर दूंगी, ठीक है। और मैंने प्री बोर्ड के लिए भी कम से कम तीन तीन पेपर डाले हर एक सब्जेक्ट में, और ये सहोदय वाले भी अब मैं आपके साथ कर रही हूँ, हाफ ईयरली के पेपर्स भी डालें। जितने ज़्यादा पेपर अटेम्प्ट करके देखोगे उतनी तुम्हारी प्रैक्टिस बढ़िया होगी। एक तो आपको टाइम मैनेजमेंट करना आ जाएगा, ठीक है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि एग्ज़ाम से पहले आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस करें, क्योंकि वैसे हम रट लें रट लेंगे तो हो नहीं जाएगा, लिख नहीं पाओगे, भूल जाओगे, तो इसलिए लिखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। यहाँ तक हमारे पेज नंबर थ्री तक क्वेश्चन नंबर एट तक हो गया, सब में आपको ऑप्शन दे रखे हैं। तो अब हम जाएंगे नेक्स्ट पेज पर, यहाँ पर आपको मिल जाता है नाइन से लेके इलेवन तक के क्वेश्चंस, ठीक है। ये एक जो है ये पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन है, तो जो तुम्हारी बुक में पिक्चर्स दे रखे हैं उन्हें भी अच्छे से ध्यान से देखें, क्योंकि वहाँ से भी आपको क्वेश्चंस मिलेंगे, ठीक है। अब आएंगे हम क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे, यहाँ से देखो ट्वेल्व, थर्टीन, इस वाले पेज पे आपको सिक्सटीन तक मिलेंगे, ठीक है। और बस यही है कि मैथ साइंस तो हम डेली प्रैक्टिस करते हैं, लेकिन एसएसटी वगैरह को नहीं पढ़ते, तो कम से कम पाँच छः पेपर अगर आप ऐसे सॉल्व कर दोगे ना तो फिर प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको क्वेश्चन पेपर सॉल्व करते समय, पर ये बहुत ज़रूरी है।
यहाँ पर आपका सेवनटीन से लेके ट्वेंटी तक इस पेज पे दे रखे हैं, ठीक है। इसको क्वेश्चन इजी है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है, ठीक। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी तक इस पेज पे आपको दे रखा है। अब आगे आप सेक्शन बी, सेक्शन ए खत्म हो गया हमारा एमसीक्यू वाला। अब आगे हम सेक्शन बी पर। सेक्शन बी में जो है आपको चार क्वेश्चन मिलेंगे और एक क्वेश्चन जो टू मार्क का है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे ट्वेंटी टू जो क्वेश्चन है उसमें आपको एक इंटरनल चॉइस मिल जा रही है और दे रखा है यहाँ पर, ठीक है। सारे यहाँ पर जो बी सेक्शन के सब दो दो नंबर के क्वेश्चन हैं। उसके बाद आप आओगे सेक्शन सी पे। सेक्शन सी में जो हर एक क्वेश्चन है वो थ्री मार्क का है और यहाँ पर टोटल फाइव क्वेश्चंस दे रखे हैं। यहाँ पर भी एक इंटरनल चॉइस मिल जा रही है आपको, ट्वेंटी सिक्स जो क्वेश्चन दे रखा है उसमें, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन पेपर को मतलब पाँच मिनट दो अच्छे से पढ़ लो, उसके बाद सॉल्व करना शुरू करो। ये नहीं पहला क्वेश्चन देखते ही लिखना चालू कर दो, नहीं, पहले अच्छे से पढ़ो, जो क्वेश्चन तुमको अच्छे से आते हैं उन्हें अटेम्प्ट करो पहले, ठीक है। इसके बाद हम आ जाते हैं सेक्शन डी पर। यहाँ पर जो है एक क्वेश्चन फाइव मार्क का है और आपको चार क्वेश्चन मिलेंगे। और इसमें मज़ेदार बात यह है कि हर एक क्वेश्चन में इंटरनल चॉइस दे रखी है आपको, हर एक में, ठीक है। तो ऐसे करके आपको टोटल तो यहाँ पे क्वेश्चन मिल जाएंगे आठ, पर करने तो आपको चार ही हैं, ठीक है। और सेक्शन डी में आपको केस बेस्ड क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। यहाँ पर जो एक क्वेश्चन है वो फोर मार्क का है और तीन क्वेश्चन मिलेंगे, तीनों के तीनों केस बेस्ड हैं। तो पहले इस पैराग्राफ को अच्छे से पढ़ो, उसके बाद क्वेश्चन अटेम्प्ट करो। अच्छे से पढ़ लोगे तो बहुत सारे आंसर तो आपको जो वहीं से मिल जाएंगे, जो पैसेज दे रखा है उसी से। तो इसे पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है, जब तक इसे पढ़ोगे नहीं, ऐसे सोचोगे तो नहीं होगा, ठीक है। तो तीनों के तीनों पैसेज को बहुत ही अच्छे से आपने पढ़ना है, उसके बाद आंसर देने हैं। अब आ जाते हैं हम question number thirty seven. Thirty seven A में जो पहले दो क्वेश्चन है वो तो आते हैं आपके हिस्ट्री से, और लास्ट के जो क्वेश्चंस हैं वो आते हैं आपके उससे ज्योग्राफी से, ठीक है। और वो चैप्टर नंबर दे रखे होते हैं आपकी बुक में, तो वहाँ से पहले पढ़ना जरूरी है, उसके बाद क्वेश्चन को करना है, ठीक है। तो पेपर तो इजी है, पर सहोदय वाले पेपर जितने ज़्यादा आप करोगे उतना आपके लिए हेल्पफुल होगा, ठीक है। अगर आपको पसंद आ रही video please like share subscribe कर दें, फॉलो ज़रूर कर दें।